Hi everyone, बहुत से सप्लायर के मुझे मैसेजेस आए, यन नंबर ऑफ सप्लायर के क्वेश्चन है एंड क्यूरीज है कि उनका जो Meesho का सेलर अकाउंट है वो ब्लॉक हो गया है due to some S L A breach या फिर लेट डिस्पैच के कारण या फिर विदाउट एनी रीज़न जो है Meesho ने उनका supplier account जो है ब्लॉक कर दिया है एंड अभी जो है उनको रीलॉन्च करवाना है। सो, क्या कर सकते हैं? ऑप्शन मैंने काफ़ी सारे लोगों को ये भी दिया था कि आप जो है डिफरेंट जीएसटी नंबर से जो है लॉगिन करके इजीली आपका सेलर अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। बट फिर भी बहुत सारे लोगों का यही क्यूरी था सेलर का कि नहीं, हमें वही अकाउंट पे काफ़ी अच्छे से ऑर्डर्स आते थे एंड अभी जो है फिर से न्यू जीएसटी रजिस्ट्रेशन कौन करेगा और न्यू अकाउंट कौन क्रिएट करेगा। सो, हमें कुछ ऐसे पॉइंट्स बताइए जिसे जो है हम सेम अकाउंट को जो है रीलॉन्च कर सके। सो, मार्केट में ऐसे बहुत सारे थर्ड पार्टी सर्विसेज है जो कि आपसे बहुत ज़्यादा पैसा लेके जो है आपके अकाउंट को रीलॉन्च करने का दावा करते हैं एंड काफ़ी सारी ऐसी सर्विसेज भी है जो कि आपके सेलर अकाउंट को रीलॉन्च भी करवा देती है, बट उसके लिए जो है आपसे कुछ पैसे चार्ज करती है। सो, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ ऐसे पॉइंट जो कि आपको फ्री ऑफ कॉस्ट आप घर बैठे आपके बाय सेल्फ जो है आप आपका जो भी अकाउंट है Meesho का जो कि ब्लॉक हुआ है ड्यू टू एनी रीजन उसे आप रीलॉन्च करने का ट्राई कर सकते हो। देखिए, मैं आपको हंड्रेड परसेंट जो है श्योर यहाँ पे नहीं कर सकती हूँ, एश्योरिटी नहीं दे सकती हूँ कि आपका जो Meesho का अकाउंट है वो अनब्लॉक हो ही जाएगा या फिर रीलॉन्च हो जाएगा। बट मैं आपको जस्ट यहाँ पे कुछ स्टेप्स है जो कि फॉलो करके हमारी टीम ने काफ़ी टाइम से जो है बहुत से सप्लायर के अकाउंट्स जो है रीलॉन्च करवाए हैं। सो मैं जस्ट चाहती हूँ कि आप लोग जो है कहीं पे पैसे वेस्ट करने से अच्छा है ये आइडिया एक बार यूज़ कर ले। सो, चलिए अभी हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ऐसे ही वीडियो देखने के लिए, एंड कुछ कमेंट्स कर सकते हैं आप अगर आपके कुछ क्वेश्चंस रहेंगे तो। सो, हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को। आपको जो है सबसे फर्स्ट क्या करना है, आपको जो है जो भी आपका सेलर अकाउंट ब्लॉक हुआ है ड्यू टू एनी रीजन, या एसएलए ब्रीच हो या फिर आपने लेट लेट डिस्पैच किया है सेम एटिटीज या फिर एनी अदर कोई कुछ भी एक्सेट्रा रीजन हो सकता है, कम रेटिंग हो गया था या फिर कस्टमर फीडबैक अच्छे नहीं थे। सो, आपको सब बाजू में रखना है एंड आपको फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करना है, सभी इंफॉर्मेशन जो भी लगती है न्यू सेलर अकाउंट क्रिएट के लिए। अभी ये अकाउंट आपका ब्लॉक हुआ है, टेम्पररी हुआ है, तो आपका जो अकाउंट है ऑटोमेटिकली कुछ दिनों बाद जो है रिलॉन्च हो जाता है, एक्टिव हो जाता है। बट अगर वो परमानेंटली ब्लॉक का आपको Meesho की टीम की एंड से मैसेज आ गया है तो आपको जो है अभी इसे लीव कर देना है, आपको जो है न्यू सेलर अकाउंट पे फोकस करना है। सेम जीएसटी से ही करेंगे, कुछ प्रोसीजर बता रही हूँ, बस सेम एटीट्यूड फॉलो कीजिएगा।
न्यू सेलर अकाउंट पे जो है आपको लॉगिन करना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है, आपका जो भी मोबाइल नंबर रहेगा आपको वो डिफरेंट सिलेक्ट करना है। यहाँ पे मोबाइल नंबर प्लस आपका जो ईमेल आईडी है आपको वो भी डिफरेंट सिलेक्ट करना है। देन उसके बाद में जितनी भी इंफॉर्मेशन आपको लगेगी, इवन पिकअप एड्रेस भी। फर्स्ट टाइम जब भी आप ये रिलॉन्च का प्रोसीजर कर रहे हैं, ट्राई कीजिए कि पिकअप एड्रेस भी आपको डिफरेंट मेंशन करना है। अभी बहुत सा कंफ्यूजन हो गया होगा कि पिकअप एड्रेस फिर से कब चेंज करेंगे क्या, तो जस्ट लाइक ये कर दीजिएगा। आपके फ्लैट नंबर्स वगैरह तो सभी के होते ही है, तो फ्लैट नंबर आप आगे पीछे कर सकते हैं। सो, अगर आपका अकाउंट रिलॉन्च हो गया तो जब कोई भी पिकअप बॉय आएगा तो आप जो है उनसे कांटेक्ट करके पिकअप जो है उन्हें हैंड ओवर कर सकते हो। तो ओनली फ्लैट नंबर एंड आपके जो बिल्डिंग का या फिर कॉम्प्लेक्स का नेम वगैरह है आगे पीछे करके आप जो है पिकअप एड्रेस भी आपको जो है अलग यहाँ पे मेंशन करना है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट यहीं पे सभी लोग गलती करते हैं कि पिकअप एड्रेस जो है सेम हो जाता है। सो ये फाइंड आउट हो कभी कभी आ, मतलब समझ में आ जाता है रिलॉन्च करने के लिए अकाउंट कि ये सेम सप्लायर का अकाउंट है, इसीलिए ठीक है। सो ये चीज़ें आप छोटी छोटी चीज़ें जो कि आपको ध्यान में रखनी है। देन आता है जीएसटी का पॉइंट। तो जीएसटी जो रजिस्ट्रेशन नंबर है आपको same as it is follow करना है, बट आपको जो है यहाँ पे जीएसटी रजिस्ट्रेशन नंबर फॉलो जब भी आप करेंगे सेंड तो आपको जो है जब भी आप सॉरी जब भी आप जीएसटी रजिस्ट्रेशन नंबर वहाँ पे इंटर करोगे आपको एक एरर आएगा कि this GST is already exist. आपको जो है जस्ट उसका एक स्क्रीनशॉट लेना है एंड सप्लायर सपोर्ट पे जो है आपको मेल ड्रॉप करना है। अगर आपको सप्लायर सपोर्ट का नंबर पता नहीं है तो मैं आपको जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। सॉरी ईमेल एड्रेस अगर पता नहीं है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, आप जो है वहाँ से जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो आपको जो है वहाँ पे सप्लायर सपोर्ट को डिटेल्स में मेल करना है। देखिए शॉर्टकट्स में मत जाइएगा, डिटेल्स में आपकी जो भी क्यूरी है आपको जो है उनको बतानी है कि आप एक्चुअल में क्या प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। जितना डिटेल्स में आप उनको समझाने का ट्राई करोगे आपका अकाउंट का रीलॉन्च का प्रोसीजर उतनी ही जल्दी होगा। सो, अभी मैं आपको हिंदी में समझाने का ट्राई करती हूँ। आप जो है वहाँ पे हिंदी भी चलता है ईमेल में, ऐसा नहीं है कि आपको इंग्लिश में ही टाइप करना है। आपको जो इजी लगे आप जो है वो लैंग्वेज में टाइप करके Meesho को सेंड कर सकते हैं मेल। तो आपको जो है जीएसटी नंबर का जो एरर आया है उसके साथ में आपको लगेगा आपके जीएसटी का सर्टिफिकेट। तो आपको जो है ईमेल के साथ में जीएसटी सर्टिफिकेट ऐड करना है एंड आपका जो स्क्रीनशॉट था वो ऐड करके सप्लायर सपोर्ट पे आपको मेल करना है।
कि मैं Meesho पे सप्लायर बनना चाहता हूँ, but when I am trying to registration as a new supplier, this number is already exist. Okay, I have see this number is already exist. तो मुझे ऐसा एरर आ रहा है कि दिस, ये जो जीएसटी का नंबर है ऑलरेडी एग्जिस्ट शो कर रहा है मुझे। तो ये केस में जो है आप मेरी हेल्प कीजिए। मैंने आज तक कभी भी मेरा जो जीएसटी नंबर है वो Meesho पे रजिस्टर नहीं किया है। सो हो सकता है कि कोई जो है फ्रॉडनेस करके, अ, ये जीएसटी नंबर का यूज़ कर रहा है, बट रियली मैं बहुत इंटरेस्टेड हूँ कि मुझे Meesho के साथ में मेरे बिजनेस को आगे बढ़ाना है। सो प्लीज़ आप मेरी हेल्प कीजिए एंड मेरा, अ, जो भी इंफॉर्मेशन मैंने फाइल किया है वो सभी इंफॉर्मेशन के साथ में ये मेरा जीएसटी सर्टिफिकेट मैंने अटैच किया है। आप जो है मेरा अकाउंट रीलॉन्च करवा दीजिए। एंड एडिशनल में आपने जितने भी इंफॉर्मेशन वहाँ पे फाइल किया है, बैंक डिटेल, आपका मोबाइल नंबर, आपका ईमेल आईडी, आपको जो है सभी वहाँ पे, अ, अटैचमेंट में ज्वाइन कर देना है ईमेल के साथ में। सो, आपको वेट करना है, ईमेल आईडी आपको सेंड कर देना है एंड जस्ट आपको वेट करना है। सो, अभी ईमेल करने से रीलॉन्च अकाउंट कैसे होगा इस पे भी फोकस कर लेते हैं। देखिए, कभी-कभी इन केस जस्ट जब कभी भी आपका ये वाला जो ईमेल है Meesho की टीम चेक करेगी, वो वेरीफाई करेगी आपका जीएसटी सर्टिफिकेट एंड उनको अगर ये लगा कि आपका जो अकाउंट है वो किसी और पार्टी के एंड से हैंडल किया जा रहा है एंड, uh, उसी के कारण जो है आपका मिसयूज़ हुआ है अकाउंट का, नहीं आपका अकाउंट जो है ब्लॉक हो गया है। सो, वो टीम जो है उन वो जो अकाउंट चल रहा है उसको ब्लॉक कर देगी एंड आपका जो भी आपने न्यू इंफॉर्मेशन फाइल किया है वो अकाउंट के साथ में जो है आपका न्यू अकाउंट जो है क्रिएट कर देती है। बट ये प्रोसीजर फॉलो करने से पहले आपको मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग ध्यान में रखनी है, वो है कि आपका जो ओल्ड वाला अकाउंट है जो कि ब्लॉक हुआ है उसका अगर कुछ भी पेमेंट आपका पेंडिंग है, पेमेंट या फिर कुछ भी और थिंग जैसे आपके पैसे आने वाले थे, ठीक है, कंपनसेशन या कुछ भी, तो वो अगर आपका पेंडिंग है तो आपको वेट करना है। अदरवाइज अगर एक बार Meesho ने वो परमानेंटली सिस्टम से हटा दिया तो आपका वहाँ पे पेमेंट भी जो है ब्लॉक हो जाएगा एंड आपको उसका पेमेंट भी नहीं मिलेगा। सो, अगर आप रीलॉन्च का प्रोसीजर ये कर रहे हो तो आपको सबसे फर्स्ट ये चीज़ ध्यान में रखनी है। सेकंड वन थिंग आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि बहुत सारे अकाउंट से आपको एट अ टाइम रीलॉन्च नहीं करना है। जस्ट लाइक एक ईमेल से किया फिर से दूसरे ईमेल से भी करोगे, बार बार अलग अलग ईमेल से अगर आप ये ट्राई करते हो तो आपका परमानेंटली जीएसटी नंबर ही फ्रॉडनेस के लिस्ट में चला जाता है एंड रीलॉन्च का प्रोसीजर जो है कम्प्लीटली इम्पॉसिबल हो जाता है। सो, ये दो चीज़ें आपको मोस्टली पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने हैं और बस यही थिंक करके जो है आपको वेट करना है। अप्रॉक्सीमेटली सेवन डेज़ का टाइम लगता है फाइंड आउट करने के लिए। इसके बाद जो है आपको Meesho के टीम के एंड से काफ़ी सारे रिवर्ट बैक आ सकते हैं। जस्ट लाइक कुछ वेरिफिकेशन के लिए वो कॉल बैक वगैरह करेंगे आपको। तो आपको बस वही दिखाना है कि जो पुराना वाला अकाउंट है वो आपका नहीं था, किसी और पार्टी के एंड से वो हैंडल किया जा रहा था और आपको जो है उसके रिगार्डिंग कुछ भी पता नहीं था। न्यू वाला जो अकाउंट है वही आपका है और आप ऑनेस्टली Meesho के साथ में सेलिंग करना चाहते हो। सो, जितना आप प्रॉपरली उन्हें रिस्पॉन्स करोगे उतने जल्दी जो है आपके रिलॉन्च का प्रोसीजर जो है स्टार्ट हो जाएगा एंड आपका अकाउंट जो है स्टार्ट होने में हेल्प होगा। सो फाइनली जो भी रिलॉन्च का प्रोसीजर था मैंने आपको बता दिया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं। और भी काफ़ी सारे ऐसे टू थ्री प्रोसीजर है जिसे यूज़ करके जो है आप आपके अकाउंट को Meesho के रीलॉन्च कर सकते हो। बट ये काफ़ी इजी एंड बहुत ही सेफ वे है जो मैंने आपको बताया है। सो मोस्टली आप यही यूज़ कीजिए। जब ज़रूरत रहेगी तब मैं दूसरे वाले जो टू और स्टेप है हमारे अकाउंट रीलॉन्च के वो भी टाइम टू टाइम आपके साथ में शेयर करूँगी। सो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए एंड कुछ भी कमेंट्स क्वेश्चंस रहेंगे तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you so much.